ओके, अच्छा, लतीफ़ अहमद जी का सवाल है और इन्होंने पूछा है sat industries के बारे में। एक हज़ार शेयर लिए हैं इन्होंने एक सौ पंद्रह के भाव पे, तो क्या करना चाहिए अब इनको, क्या करना चाहिए ये तो इस पे निर्भर करेगा लतीफ़ साहब के आपने किस तरह का ट्रेड या किस तरह का इन्वेस्टमेंट किया है, तो वो आपने बताया नहीं। खैर शोमेश बताइए, एक सौ पंद्रह का भाव है, क्या लगता है आगे?
अभी तक तो ठीक है, क्योंकि 200 ईएमए का जो इसका रिटर्न है बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिटर्न है और अभी ये सब कुछ क्लियर करके आ चुका है। आपने 115 पे लिया है, 115 पे मतलब आपने इसके पहले वाले फॉल में या पहले वाले राइज में लिया होगा, तो या भगवान जी ने अपने लास्ट ट्रेडिंग सेशन में पीक बनाया होगा। तो जो भी है वो मैं ओवरऑल स्टॉक समझाता हूँ, बाकी आप ध्यान दे लें। तो स्टॉक का मेरा यही समझ है कि इसका 200 ईएमए 87 पे है, करंटली ये है 109 पे, 109 टू 87, 13 करीब करीब नहीं, थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन फिर भी आप इसको थोड़ा सा ऊपर लेके आ जाइए, which is, which is 93। 93 के नीचे अब ये बंद नहीं होना चाहिए। 93 के नीचे बंद होगा तो फिर थोड़ा इसका मोमेंटम जाना चाहिए, अदरवाइज इसमें मोमेंटम अच्छा बिल्ड हुआ है और ये मोमेंटम बिल्ड हुआ है इस हिसाब से कि ये 125 का रिटेस्ट करे। ये जैसे बुक पढ़ाया जाता है हमें वैसे आपको समझा रहा हूँ। तो 125 के हिसाब से इसका राइज बनना चाहिए, हाँ, हर चीज़ के फेवर में है, लेकिन 93 के नीचे इसको रिव्यू करना पड़ेगा।
जी, तो बस अपने लेवल का ध्यान रखिए और उसके हिसाब से आप इसमें निर्णय लीजिए अपना, और साथ में अपनी पढ़ाई लिखाई वगैरह आपको साथ में करनी है, वो सब चीज़ें देखिए, चीज़ों को बेहतर समझिए। शोमेश अगर किसी लेवल को चुन रहे हैं कि क्यों बता रहे हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, आप अगर उसको पकड़ना शुरू कर देंगे ना, तो फिर एक तो ये कि आपको इनकी बात बेहतर समझ में आएगी और दूसरे ये कि फिर आप अपने स्तर पर भी कम गलतियां करेंगे, तो आपको बाज़ार में नेविगेट करना या बाज़ार में पैसा बनाना ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो सिर्फ ये नहीं कि क्या कहा गया, क्यों कहा गया, उस पर भी ध्यान दीजिए और उसके हिसाब से चीज़ों को अडेप्ट करने की कोशिश कीजिए।